Hello friends, good morning and welcome to YouTube channel Education Niketan. कल रात आठ बजे के करीब बिहार लोक सेवा आयोग ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर sixty ninth BPSC prelims integrated exam की प्रोविजनल आंसर की अपलोड कर दी है। उम्मीद करता हूँ कि आप में से अधिकतर विद्यार्थियों ने प्रोविजनल आंसर की के साथ मैच कर लिया होगा और वन थर्ड निगेटिव डिडक्ट करने के बाद आपके एब्सोल्यूट मार्क्स कितने बन रहे हैं इसका भी आइडिया अब आपको हो चुका होगा। इस बार की जो प्रोविजनल आंसर की जारी की गई है उसमें दो क्वेश्चंस को डिलीट किया गया है, तो उन क्वेश्चंस को देख लेते हैं। इसमें से जो पहला क्वेश्चन है वो सेट ए का थर्टी थ्री क्वेश्चन है, जो रसिया वैगनर ग्रुप के हेड आपसे पूछा गया था। वैसे समानतः जो कैंडिडेट्स थे जिन्हें जानकारी थी उन्होंने जो इनको इसको आंसर माना था, लेकिन इनकी डेथ अगस्त में हो गई थी, तो आयोग का मानना है कि एग्जाम के डे के दिन जो कि 30 सितंबर था, यहाँ पे 29 सितंबर लिखा हो गया है, पता नहीं क्यों ऐसा हुआ है, उस दिन कोई भी व्यक्ति इस जो ग्रुप है उसका चेयरमैन हेड नहीं था, इसलिए प्रश्न को आयोग ने डिलीट कर दिया है। एक तरह से कह सकते हैं कि एक्ट ऑफ गॉड है तो समझा जा सकता है, प्रश्न डिलीट करना लॉजिकल लगता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं जिसे आयोग ने डिलीट किया है। अगला जो प्रश्न है वो है कि गया के सेंसस से रिलेटेड जो प्रश्न पूछा गया था। पहला नंबर, इस तरह के जब भी प्रश्न पूछे जाएं तो आपको सोर्स मेंशन होना चाहिए कि आप 2011 सेंसस से पूछ रहे हो या इकोनॉमिक सर्वे में कोई इस तरह की बात आई है या कोई रिपोर्ट अगर जारी हुई है, अगर उसके अनुसार आप पूछना चाहते हो तो कैटेगरिकली मेंशन होना चाहिए कि इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग गया की या कोई भी डिस्ट्रिक्ट की पॉपुलेशन कितनी है। अब इन्होंने अलग-अलग आंकड़े दिए हैं कि इस अकॉर्डिंग इतनी लाख जनसंख्या थी, फिर इस रिपोर्ट के अनुसार इतनी लाख जनसंख्या है, इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग इतनी लाख जनसंख्या है और नया कोई सेंसस हुआ नहीं है अभी, इसलिए इन तमाम फैक्ट्स को देते हुए उन्होंने लिखा कि हेंस क्वेश्चन इज डिलीटेड। लेकिन इसमें कोई भी ऐसा फैक्ट नहीं है जो day of preparation of question इन्हें पता नहीं था। जब क्वेश्चन बनाया गया होगा उस समय सारे फैक्ट्स उपलब्ध थे, जिसके बाद भी इस तरीके के एम्बिगुअस क्वेश्चन क्यों बनाए गए जिन्हें बाद में डिलीट करने की आवश्यकता हुई। किसी की डेथ हो जाए, एक्ट ऑफ गॉड हो तो चीज़ें समझ में आती हैं, लेकिन ये चीज़ें समझ में नहीं आती हैं, समझ से परे हैं। इसका एक्सप्लेनेशन आयोग को ही देना चाहिए। अब आ जाते हैं हम कट ऑफ पे।
जो कट ऑफ से रिलेटेड बाकी जो चीज़ें होती हैं जो अफेक्ट करती हैं कट ऑफ को, उसकी हम विस्तार से चर्चा कर चुके हैं, तो हम इस वीडियो में उसको चर्चा नहीं करेंगे। केवल आप देख लीजिए नंबर ऑफ सीट्स इंटीग्रेटेड में 475 है और अगर आप सामान्य हैं, कोई भी स्पेसिफिक पद के लिए अप्लाई नहीं किया है तो 364। अटेंडेंस लगभग इकहत्तर से बहत्तर परसेंट था। पेपर का डिफिकल्टी लेवल जैसे बता चुका हूँ टफ था। सब सेक्शन डिफिकल्टी लेवल भी आपके साथ साझा कर चुका हूँ, नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी जो आपको दिखाई दे रहे होंगे। अब आ जाते हैं कट ऑफ पे, कैटेगरी मेल और फीमेल। देखो यूआर कैटेगरी में अगर 72 प्लस माइनस टू है अगर आपका, और फीमेल कैटेगरी में 73 प्लस माइनस वन, तो आप मुख्य परीक्षा के लिए जुट जाएं पूरी तन मन से। ई डब्ल्यू एस 75 के अक्रॉस है अगर, और E W S female 71 के आसपास, एस सी 70 के आसपास और फीमेल में 66 के आसपास, एस टी थोड़ा सा एस सी से ज़्यादा रहता है 72 प्लस माइनस वन और seven sixty eight plus minus one, E B C seventy three और 70। ये जो मैं आपको दोनों दिखा रहा हूँ, इधर मेल का है और इधर फीमेल की कट ऑफ है। ओबीसी, ओबीसी और जनरल का फर्क जो है धीरे धीरे घटता ही जा रहा है, तो 76 प्लस माइनस वन और फीमेल में 73 प्लस माइनस वन। बीसीएल जो कि स्पेशल कैटेगरी है बिहार में, ओबीसी फीमेल्स के लिए इसकी 71 और जो फ्रीडम फाइटर कोटे का जो रिजर्वेशन लागू है उसका जो कट ऑफ है वो seventy two seventy, seventy two seventy two के करीब जाने की उम्मीद है। एग्जैक्ट कट ऑफ क्या होगा बताना बेहद मुश्किल है। ये जो कट ऑफ है इसमें हमने इतने तो पैरामीटर्स ध्यान रखे ही हैं, साथ में हमने जो यूट्यूब पर और अन्य स्रोतों से आपसे जो फीडबैक प्राप्त किया था वो सर्वे के माध्यम से हो सकता है, आपके मैसेज के माध्यम से हो सकता है, कमेंट के माध्यम से हो सकता है, उसे भी ध्यान में रखा है। हमने प्रोविजनल आंसर की जारी होने के बाद कम्युनिटी में कुछ प्रश्न डाले थे और कुछ सर्वे डाले थे। तो पहली बात कि अगर आपको किसी प्रश्न पर आपत्ति है और आप उसके साक्ष्य हमारे साथ साझा करना चाहते हैं तो एक नंबर आपके साथ साझा किया गया है व्हाट्सएप का। इस नंबर पर आप प्रूफ के साथ, वो एन सी ई आर टी का हो सकता है, ऑफिशियल रिपोर्ट हो सकती है, उसको साझा कर सकते हैं या ऑथेंटिक बुक हो सकता है। हमने पूछा था कि निगेटिव का डिडक्ट करने के बाद आपके एब्सोल्यूट मार्क्स कितने बन रहे हैं। अभी लगभग देर रात पोल कराया गया था, 622 लोगों ने पार्टिसिपेट किया है, जिसमें से लगभग पचहत्तर प्रतिशत लोगों का मानना है कि कट ऑफ जो है कहीं ना कहीं अस्सी बिरासी के आसपास या उससे नीचे रहेगा। जब हमने पिछली बार क्वेश्चन की डिफ़िकल्टी लेवल के बारे में सर्वे कराया था एग्जाम के जस्ट बाद, तो लगभग 92% लोगों का मानना था कि पेपर bpsc की हिस्ट्री में सबसे टफ है और bpsc ने इस बार कुछ प्रश्न यूपीएससी के तर्ज पर भी पूछे हैं। लगभग 2000 लोगों ने पार्टिसिपेट किया था प्रोविजनल आंसर की से पहले और उनका रुझान कट ऑफ को लेकर ये था जो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। अब सवाल उठता है कि अगर इस रेंज में आपके अंक आ रहे हैं तो आपको क्या करना चाहिए। bpsc में अंतिम चयन में जो सबसे महत्वपूर्ण भूमिका है वो मुख्य परीक्षा की है, मेंस की है। मेंस में जो इम्पोर्टेंट सेक्शंस हैं वो तीन हैं आपके। जीएस को आप पांच सब सेक्शंस में डिवाइड कर सकते हैं और इसी में आपके पास तीन सब सेक्शन है। हमारे द्वारा फिफ्थ अक्टूबर से आंसर राइटिंग प्रोग्राम की पहली बैच की शुरुआत हुई थी। एग्जाम होने के बाद, एग्जाम से पहले जो बैच चल रहे थे वो तो शुरू हो ही गए हैं, साथ ही एक नया बैच की शुरुआत हुई थी पाँच अक्टूबर से। तो अगर आप इस प्रोग्राम से जुड़ना चाहते हैं तो नंबर एक दिया हुआ है जो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, इस नंबर पर आप मैसेज पिंग कर सकते हैं। इसके द्वारा आपको model answer, sample, evaluated copy के सैंपल कॉपी दी जा सकती है या कोई भी और डाउट हो प्रोग्राम के संबंध में तो आपको दिया जा सकता है। प्रोग्राम में हम 75 डेज लेकर चलते हैं, जिसमें 15-15 दिनों के पाँच सेक्शन में जीएस को हमने डिवाइड किया है। DI के 75 क्वेश्चन आपको अलग से मिलते हैं ग्रुप में, और जो एसे का आपको सेक्शन है उसमें हम आपको चार एसे देते हैं वीक में। एसे के मॉडल आंसर आपको प्रोवाइड नहीं कराए जाते हैं, जीएस और DI के मॉडल आंसर और इवैल्यूएटेड कॉपी दी जाती है। एसे के मामले में केवल इवैल्यूएटेड कॉपी आपको प्रोवाइड की जाएगी। साथ ही साथ जो हमारे पास सिक्सटी एट BPSC में छात्रों के द्वारा लिखे गए एसे हैं उसमें से जो अच्छे एसे हैं वो भी हम आपके साथ ग्रुप में साझा करेंगे। अगला बैच अभी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुई है, उम्मीद है कि हम तेरह या चौदह अक्टूबर से नेक्स्ट बैच शुरुआत करेंगे। तो अगर आप इसी बैच से जुड़ना चाहते हैं जो पाँच अक्टूबर से शुरू हुआ है, उसमें भी अभी जुड़ सकते हैं, नहीं तो अगर आप फ्रेश बैच से जुड़ना चाहते हैं तो तेरह या चौदह अक्टूबर से अगला बैच शुरू होगा। अगर आप शेड्यूल चाहते हैं, जैसे कि हमने आपको बताया मॉडल आंसर चाहते हैं या इवैल्यूएटेड कॉपी की सैंपल कॉपी चाहते हैं, तो आप मीडियम लिखकर आप हमें इस नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। धन्यवाद।